तो इस वक्त की बड़ी ज़ानकारी मिल रही है कोरोना के नई लहल से भारत में अलर्ट नजर आ रहा है स्वास्त मंत्राले में उच्छ तर ये बैटर कोई कोरोना को लेकर पूरी तरह से सरकार एक्शन मोड में है कोरोना को लेकर घबरानी की जुरत नहीं है स्वास्त मंत्री वहीं बोल रहे है कि कोरोना अभी गया नहीं है हमें अलर्ट रहने की जुरत है कोरोना टेस्टिंग को भी बढ़ानी की जुरत है फिल्हाल गाइडलाइन्स में किसी तरह का कोई बदलाब नहीं किया गया भीड भाड़ वाली जगव पर मास का इस्तिमाल करें कोरोना पर पूरे हालातों की समीक्षा हुई है सीनिया, सिटिजन, प्रिकॉशन, डोज लगवाई कोरोना पर हर हफ्ते स्वास्त मंत्राले की बैठक होगी आपको उतादे की चीन में कोरोना विसफोर्ट के बाद भारत में भी पूरी तरह से अलर्ट नज़रा रहा है सरकार पूरी तरह से समीक्षा कर रही है और सी कड़ी में हर हफ्ते बैठक होगी ताकि कितने कोरोना के केस आए, कितनी टेस्टिंग हुई है और कितने ठीक हुए है, इसका पता लगाया जासे के साथिसा सीरियो सिचिजन छोटे बच्चों को खास प्रिकोशन्स लेने की बात की जा रही है कि वो खास अपना ध्रान रखे भीरभारवाली जगवपर अगर आप जा रहे हैं अब क्या आप अप्पील करेंगी को लोगों ने वाक्सिल लेनी थी वो लगा ली है अब लोग खुद भी लेने के लिए बाहर नहीं आ रहे तो हम अपील कर रहे हैं कि जिनको प्रिकॉशन डोज नहीं लगी है वो लगाएं क्योंकि हम कलेक्टिवली लगाएंगे तो शील्ड देश की बनती है इंडिविज्योल तो रुकता ही है पचता ही है तो यह जब एक काईडलाइन है और हमारी स्ट्राइजी का हिस्सा है तो हमें उसको अपनाना चाहिए यह कारे में उन सब के ऊपर पूरी नजर है और सोच है और यह नॉलेज जहां हमें लीड करेगा वैसे फैसले होंगे अभी जो कहा है मैंने वह जो कहा है आज की डेट में यही मानने है इन फैक्ट नॉमल लाइफ लीड करिए कोविड अप्रोफिट प्याविवियर रखे सिम् कराना है हमने तो हमने तो रिस्टोर्स रिस्टोर्स अवेलेबल करना है टेस्टिंग की कपैस्टी में कोई कमी है ही नहीं जी